नमस्कार, मैं Ashok Kumar Bairwa. प्यारे विद्यार्थियों, हम पादप भ्रूण की या Plant Embryology पढ़ रहे थे और इसमें हमारा चैप्टर नंबर फोर चल रहा था, परागण। पूर्व के वीडियो में हमने परागण की परिभाषा, परागण के प्रकार और प्रकार में हमने जो स्वयं परागण या सेल्फ पॉलिनेशन है उसके बारे में डिटेल से देख लिया था। आज के इस वीडियो में हम पर परागण या Cross pollination के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। चलिए तो आज हम बात करते हैं पर परागण, Cross pollination. इसको एलोगेमी भी बोलते हैं या जीनोगेमी भी इसे कहा जाता है। Cross pollination है, इसी को एलोगेमी या जीनोगेमी भी कहते हैं। जब एक पौधे के पुष्प के परागकण उसी जाति के किसी दूसरे पौधे के पुष्प के वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित होते हैं तो उसे परपरागण कहते हैं। यानी परपरागण के अंतर्गत एक पौधे के पुष्प के परागकण उसी जाति के किसी दूसरे पौधे के जो वर्तिकाग्र है उस पर पहुंचते हैं। यहाँ देखिए, ये पौधा ए है, ये पौधा बी है। इसके जो कोई पुष्प है उसके परागकण इसी जाति के किसी दूसरा पौधा है, इसके पुष्प है, इसकी वर्तिकाग्र पर जब पहुंचते हैं तो इस प्रकार का जो परागकण है वो क्या कहलाता है, पर परागण कहलाता है या Cross pollination कहलाता है। स्वयं परागण के अंदर एक ही पौधा है, उसमें या तो एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचते थे या उसी पौधे के किसी दूसरे जो पुष्प है उसकी वर्तिकाग्र पर परागकण पहुंचते थे, तो उसको हमने स्वयं परागण कहा था। और पर परागण में ये पौधे एक ही जाति के हैं तो इस एक जो पौधा है उसके परागकण दूसरे पौधा है उसके पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं। जैसे हमने स्वयं परागण की युक्तियां पढ़ी थी, ऐसे ही पर परागण की युक्तियां या अनुकूलन होते हैं कि पुष्प के अंदर या पौधे के अंदर पर परागण के लिए कौन-कौन से अनुकूलन पाए जाते हैं, जिनमें सबसे पहले आता है एक लिंगिता, यूनिसेक्सुअलिटी, और इसको बोलते हैं डिक्लिनी, यूनिसेक्सुअलिटी या डिक्लिनी। देखिए, हमने जब स्वयं परागण पढ़ा था तो उसमें अनुकूलन पढ़े थे, तो उसमें पहला पढ़ा था हमने बाइसेक्सुअलिटी, यानी एक ही पुष्प के अंदर नर जननांग और मादा जननांग दोनों उपस्थित होते हैं, तो उसको बाइसेक्सुअलिटी कहते हैं। यहां पर परपरागण के लिए एक लिंगिता या यूनिसेक्सुअलिटी होनी चाहिए पुष्प के अंदर। इसका मतलब यह है कि पुष्पों का एक लिंगी होना परपरागण को प्रेरित करता है। जब एक पुष्प के नर जननांग पुमंग या पुंकेसर तथा मादा जननांग क्या जायांग या वह या फिर अंडप में से कोई एक उपस्थित होता है तो ऐसे पुष्प को एक लिंगी कहते हैं। मतलब जब किसी पुष्प में नर जननांग और मादा जननांग में से कोई एक जननांग उपस्थित होता है तो वो पुष्प क्या कहलाता है? एक लिंगी पुष्प कहलाता है। ऐसे एक लिंगी पुष्प जिनमें केवल पुंकेसर उपस्थित होते हैं, क्या उपस्थित होते हैं? केवल पुंकेसर उपस्थित होते हैं, तो उनको पुंकेसरी या स्टामिनेट या मेल फ्लावर कहा जाता है, जैसे मक्का के अंदर, ये हमने पूर्व के वीडियो में भी देखा था। ऐसे ही ऐसे एकलिंगी पुष्प जिनमें केवल अंडप उपस्थित होता है उसे स्त्री केसर या पिस्टिलेट और फीमेल फ्लावर कहते हैं, जैसे मक्का। मक्का के अंदर नर पुष्प अलग होता है, मादा पुष्प अलग होता है। ये एक फ्लावर है जिसमें जब इसमें केवल क्या उपस्थित है, पुंकेसर उपस्थित है, यानी नरजनांग उपस्थित है, तो इसको स्टामिनेट बोलते हैं, पुंकेसरी बोलते हैं। जब इस फ्लावर के अंदर नर जननांग एब्सेंट हो, केवल मादा जननांग उपस्थित हो, तो इसको पिस्टिलेट बोलते हैं, स्त्री केसरी कहा जाता है। तो एक लिंगिता का अर्थ आपको समझ में आ गया होगा। और एक लिंगी पुष्प भी दो तरीके के हो सकते हैं, या तो पुंकेसरी हो सकते हैं या स्त्री केसरी हो सकते हैं, स्टामिनेट हो सकते हैं या पिस्टिलेट प्रकार के हो सकते हैं। एक लिंगी पुष्पों में अब ये एक लिंगी पुष्प अलग-अलग पादप पर उपस्थित हैं या एक पादप पर उपस्थित है, इस आधार पर दो प्रकार के पौधे हो सकते हैं। देखिए, जब नर व मादा पुष्प एक ही पादप पर उपस्थित होते हैं तो ऐसे पौधे को उभयलिंगाश्रयी बोलते हैं, मोनोसियस पौधा कहा जाता है, जैसे मक्का और अरंड। मक्का के अंदर नरजनांग और मादा जननांग दोनों है, वो एक ही पौधे पर पाए जाते हैं। ये चित्र में आपको दिख रहे होंगे, ये नरजनांग है और ये मादा जननांग है। तो ये कैसा है, मोनोसियस है। हम इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं कि ये जो पौधा है इसमें एक ही पौधे पर नरजनांग वाले पुष्प और एक ही पौधे पर मादा जननांग वाले पुष्प है, दोनों इस पे उपस्थित हैं। तो ऐसे जो पादप है उसको उभयलिंगाश्रयी पादप कहा जाता है। जब नर व मादा पुष्प अलग-अलग पादप पर उपस्थित होते हैं तो ऐसे पादप को एक लिंगाश्रयी यानी डायोसियस पादप कहते हैं, जैसे पपीता और सहतूत। यानी इनका नर पादप अलग होता है जिस पर नर जननांग मिलते हैं, मादा पादप अलग होता है जिस पर मादा जननांग या मादा पुष्प पाए जाते हैं। ये डायोसियस प्लांट है जिसमें पपीता है, उसमें एक पौधा इस, इस पौधे के ऊपर तो नर जननांग उपस्थित, मादा जननांग उपस्थित हैं और इस पर नर जननांग उपस्थित हैं। तो ये अलग-अलग पौधे हैं, एक नर है और एक मादा है। तो इस प्रकार से जो पहला अनुकूलन है वो है एक लिंगिता, कि पर परागण के लिए पौधे का एक लिंगी होना आवश्यक है।
जैसे हमने स्वपरागण के अनुकूलन में दूसरा अनुकूलन पढ़ा था समकाल पक्वता, यानी पुंकेसर या परागकोश और वर्तिकाग्र का एक साथ परिपक्व होना पाया जाता है समकाल पक्वता के अंदर। जबकि परपरागण के लिए अनुकूलन होना चाहिए भिन्न काल पक्वता या विषम काल पक्वता, जिसको डिकोगैमी कहा जाता है। डिकोगैमी, तो डिकोगैमी क्या है? जब पौधे के पुष्पों के परागकोश और वर्तिकाग्र भिन्न भिन्न समय पर परिपक्व होते हैं तो इस अवस्था को भिन्न काल पक्वता या विषम काल पक्वता कहते हैं। क्योंकि पुंकेसर परागकोश जो है वो अलग समय पर परिपक्व होता है, वर्तिकाग्र अलग समय पर परिपक्व होती है। जब परागकोश परिपक्व होता है तब तक वर्तिका परिपक्व नहीं हो पाती, तो वो परागकणों को ग्रहण ही नहीं कर पाएगी। या वर्तिका तो परिपक्व हो गई लेकिन परागकोश परिपक्व होकर के स्फुटन नहीं हुआ है तो, तो भी कोई फायदा नहीं है। तो उस पौधे के जो परागकण है उसी पौधे की वर्तिकाग्र पर स्थानांतरित नहीं हो पाते, तो इससे भी परपरागण बढ़ता है। अब विषमकाल पक्वता जो है ये भी दो प्रकार की हो सकती है। कैसे? एक तो पुंपूर्विता, एक तो क्या होती है पुंपूर्विता। पुंपूर्विता में तो क्या होता है, जब परागकोश वर्तिकाग्र से पहले परिपक्व हो जाता है तो इसे पुंपूर्विता कहा जाता है। जैसे गुड़हल के अंदर, कपास के अंदर, सूरजमुखी के अंदर, साल्विया के अंदर, आरणी या क्लीरोडेंड्रम के अंदर इस तरीके की स्थिति पाई जाती है। क्योंकि परागकोश पहले परिपक्व हो जाता है लेकिन वर्तिका है वो पहले परिपक्व नहीं होती, इस कारण इनके परागकण उसी, क्योंकि ये जैसे गुड़हल है इसका पौधा कैसा होता है, द्विलिंगी होता है। वैसे नर जननांग और मादा जननांग दोनों एक ही पुष्प में होते हैं, लेकिन परागकोश तो पहले परिपक्व हो जाता है और वर्तिकाग्र बाद में परिपक्व होती है, तो परागकणों को वर्तिका है वो ग्रहण नहीं कर पाती है। ऐसे दूसरी है स्त्री पूर्विता या प्रोटोगाइनी। जब वर्तिकाग्र परागकोश से पहले परिपक्व होती है तो इसे स्त्री पूर्वता कहते हैं। यानी यहाँ पर परागकोश परिपक्व बाद में होते हैं, वर्तिका पहले ही परिपक्व हो जाती है। उदाहरण जैसे ब्रैसिकेसी व रोजेसी कुल के अधिकांश पादप, बरगद फाइकस बेंगालेंसिस, पीपल फाइकस रिलेजियोसा, अशोक, चंपा, ये इस तरीके के पौधे होते हैं। तो, तो जो डिकोगैमी है, विषमकाल पक्वता है, इसका अर्थ आपके आसानी से समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बात करते हैं।
तीसरा जो अनुकूलन है वो हमने स्वपरागण में पढ़ा था, क्लिस्टोगैमी। क्लिस्टोगैमी का अनमूल्यता, जिसका मतलब होता है पुष्प सदैव बंद रहते हैं। और यहाँ पर तीसरा अनुकूलन है उन्मील्यता या एंथेसिस, चेस्मोगेमी या एंथेसिस। एंथेसिस का मतलब है पुष्प कलिका का पुष्प के रूप में खुलना एंथेसिस कहलाता है और यह परपरागण को प्रेरित करता है। तो जिनमें पुष्प कलिका खुलेगी नहीं तो उनमें परपरागण की संभावना बहुत कम होती है, न के बराबर होती है। और पुष्प कला अगर पुष्प कलिका खुल जाती है या खुलती है तो उनमें परपरागण की संभावना बढ़ जाती है। चौथा जो अनुकूलन आता है वो आता है अवरुद्ध परागणता, हर्कोगैमी। जब पुष्पों में परागकोश तथा वर्तिकाग्र के बीच ऐसा संरचनात्मक अवरोध आ जाता है कि पुष्प के परागकोश से परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र तक नहीं पहुंच सकते, ऐसी अवस्था में केवल परपरागण ही संभव है। हर्कोगैमी में क्या होता है कि एक पुष्प मान लीजिए द्विलिंगी है, और तो द्विलिंगी पुष्प के अंदर नरजननांग भी है, मादा जननांग भी है, लेकिन नरजननांग और मादा जननांग दोनों के बीच में कोई संरचनात्मक अवरोध आ जाता है, जिसके कारण उसी पुष्प के जो परागकण है उसी पुष्प की वर्तिकाग्र तक नहीं पहुंच पाते, तो इससे स्वपरागण नहीं हो पाता और परपरागण की संभावना है वो बढ़ जाती है। और इस प्रकार का जो और इस प्रकार का जो उदाहरण मिलता है वो किसमें मिलता है? कलिहारी के अंदर, ग्लोरियोसा के अंदर, और कैलोट्रोपिस आंकड़ा जिसको हम बोलते हैं, साल्विया जो है उसके अंदर हर्कोगैमी है वो पाई जाती है। परपरागण का पांचवा जो अनुकूलन आता है वो है विषमवर्तिकात्व, हिट्टोस्टाइली। हिट्टोस्टाइली के नाम से ही प्रतीत हो रहा है कि दो तरीके की स्टाइल या वर्तिका है उन पौधों के अंदर मिलती हैं। कुछ पौधों में दो प्रकार के पुष्प पाए जाते हैं। कुछ पुष्पों में पुंकेसर लंबे होते हैं और वर्तिका छोटी होती है। कुछ पुष्प तो ऐसे होते हैं जिनमें पुंकेसर तो लंबे होते हैं और वर्तिका छोटी होती है, इन्हें लघु वर्तिकात्वी या थ्रम, शॉर्ट स्टाइल या थ्रम आइड के पुष्प कहते हैं। और दूसरे किस प्रकार के पुष्प होते हैं? कुछ पुष्पों में क्या होता है, पुंकेसर तो छोटे होते हैं, वर्तिका लंबी होती है, इन्हें दीर्घ वर्तिकात्वी या पिन नेत्री, लॉन्ग स्टाइल्ड या पिन आइड पुष्प कहते हैं। ऐसे पुष्पों में पराग परागण जो है उस वो ही संभव होता है। और ये जैसे किसके अंदर मिलता है, वुडफर्डिया, अलसी और प्रिमरोज या प्रिमूला के अंदर। ये नीचे हम देख सकते हैं, इनके अंदर वर्तिका जो है वो तो बड़ी है, ये दिख रही होगी आपको, वर्तिका यहाँ पर बड़ी है और यहाँ पर ये पुंकेसर छोटे हैं, या फिर ये शॉर्ट स्टाइल हो सकती है, वर्तिका छोटी होती है, पुंकेसर बड़े होते हैं, तो इनको क्या बोलते हैं, शॉर्ट स्टाइल। छठा जो अनुकूलन आता है वो स्वबंधता, सेल्फ स्टेरिलिटी या सेल्फ इनकम्पेटिबिलिटी आता है। जब पौधों में एक पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचने पर अनुकूल दशा होने पर भी अंकुरित नहीं होते हैं तो इस दशा को स्वबंधता कहते हैं, सेल्फ स्टेरिलिटी कहते हैं। यह एक पैतृक गुण है जो जीन द्वारा नियंत्रित होता है और ये पिटूनिया, अंगूर, राखी बेल, सेब, इनके अंदर ये गुण पाया जाता है। स्वबंधता का मतलब उसी के, उसी पुष्प के परागकण उसी पुष्प की वर्तिकाग्र पर पहुंचते हैं तो वो अंकुरित नहीं हो पाते हैं। आज के इस वीडियो में हमने परपरागण के बारे में अध्ययन किया। मैं समझता हूं कि आपके सभी चीजें समझ में आएंगी होंगी। फिर भी अगर आपको कुछ कंफ्यूजन पैदा होता है, कुछ प्रॉब्लम्स आती है, तो आप उसको कमेंट बॉक्स में डालें और वीडियो लगातार मिलता रहे इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें।